जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? फिर से स्वागत है एक नया video में। I hope you are all well and I am very fine too. दोस्तों आज इस video के माध्यम से मैं आप लोगों का साथ शेयर करूंगा जींस पैंट का ऊपर डेनिम jeans है ये मेरा हाथ में एक, और ये डेनिम jeans का ऊपर जो ये व्हाइट होता है, ये जो व्हाइटनेस होता है, इसको हम लोग बोलते हैं स्प्रे। और ये स्प्रे कैसा होता है, इसका प्रोसेसिंग कैसा होता है जींस पैंट का ऊपर, कौन सा केमिकल का थ्रू यानी कौन सा केमिकल को यूज करके ये स्प्रे को होता है, आज इस video के माध्यम से पूरा की पूरा आप लोगों का साथ शेयर करूंगा। आप जींस पैंट का फैन है, होलसेलर है, रिटेलर है या जींस पैंट पहनता है तो आपको ये video देख के बहुत अच्छा लगेगा जो जींस पैंट का ऊपर ये जो क्रिएशन कैसा होता है। तो चलिए इस video को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले जो मेरा चैनल पे पहला बार आया वो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और जो ऑलरेडी सब्सक्राइब कर चुका है उसके लिए thank you so much. Hey guys, welcome back to the FM fashion. मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त उमर फारूक। आप देख रहे हैं YouTube channel FM fashion ETC knowledge only jeans pant के बारे में। दोस्तों जींस पैंट के बारे में मैं छोटा छोटा नॉलेज इस चैनल के माध्यम से आप लोगों के साथ शेयर करते रहता हूँ। आपको जींस पैंट के बारे में छोटा छोटा नॉलेज चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेटिंग कर लीजिए, ताकि जैसा मैं video अपलोड कर सबसे पहला नोटिफिकेशन पहुंच जाए आपका डिवाइस पे। तो चलिए ज्यादा देर ना करें, इस video को शुरू करते हैं। सो गाइस, आप देख सकते हैं चार पांच जन कारीगर मिलके इधर कुछ ना कुछ कर रहे हैं पैंट का साथ। तो दोस्तों ये जो कच्चा पैंट होता है जीन्स पैंट जो मैन्युफैक्चर होता है पहला, और इसमें इंडिगो कलर रहता है कपड़े का ऊपर, डेनिम jeans. और इसको एक पैर बना हुआ है जो ट्रक का, बस का जो ट्यूब होता है, ट्यूब का मदद से एक दो पैर टाइप का बनाया जाता है और इसमें एक कंप्रेसर का मशीन का ज़रूरत पड़ता है। जैसा हम लोग साइकिल में, मोटरसाइकिल में या फोर व्हीलर में हवा भरते उसका टायर में, तो वैसा ही इसमें हवा भरने के लिए एक सेटिंग बनाना पड़ता है जो दोनों पैर का जैसा दिखता है। उसी में इस पैंट को चढ़ाया जाता है, इसको पहनाया जाता है। पहनाने का बाद एक पैडल रहता है नीचे, पैडल को प्रेस करेगा तो ये दोनों पैर में हवा भर जाता है और ये दोनों पैर ट्यूब का बना हुआ रहता है। तो दोनों पैर में जैसा हवा भर जाता है तो पूरा कपड़ा जो है वो एकदम टाइट फिट हो जाता है। तो उसका ऊपर पोटेशियम मैग्नेट का एक लिक्विड बनाया जाता है जिसको पीपी, हमारा भाषा में पीपी केमिकल बोलता है, जिसका ओरिजिनल नाम है पोटेशियम मैग्नेट, जो ऑपरेशन थिएटर में बहुत ही ज़रूरी एक केमिकल यूज़ होता है, वही केमिकल को इसमें यूज़ किया जाता है, ठीक है। और ये हम लोग एक दवाई बोलता है, दवाई समझो। तो ये जो केमिकल है, ये केमिकल को एक ट्यूब का माध्यम से भर के, जैसा कलर का process होता है, जैसा कि दीवार को कलर करता है वही मशीन सेम, वो मशीन का अंदर ये पीपी केमिकल को भर के इस पैंट का ऊपर जैसा जैसा पोजीशन है, जैस यानी कि जहाँ पे हमको वाइट चाहिए वहाँ पे स्प्रे कर दिया जाता है। उससे पहला इस पैंट को पहला एक राउंड केमिकल से धुलाई किया होता है। धुलाई करने का बाद इसको धूप में सुखाया जाता है। सुखाने का बाद वो जो सूखा हुआ पीस, उस पीस को इस ट्यूब में चढ़ाया जाता है और चढ़ाने का बाद इसको जैसा आपका सामने फुटेज में देख रहे हैं ऐसा ही इसका ऊपर स्प्रे किया जाता है।
सो गाइस, जैसा ही स्प्रे का जो process है वो कंप्लीट हो जाता है तो ये पूरा पीस को फिर मशीन में डाल के इसको एक केमिकल के माध्यम से एक इसको हार्ड वॉश किया जाता है, यानी कि इसको धुलाई टाइप का किया जाता है एक केमिकल का माध्यम से। तो जैसा ही इस केमिकल का माध्यम से इसको धुलाई होता है तो ये जो पीपी का जो केमिकल इसमें लगा हुआ है ये पूरा धुल जाता है। धुलने का बाद पैंट का ऊपर एक निखर हो जाता है, जैसा कि वाइट वाइट जो स्प्रे दिखता है वो स्प्रे एकदम उठ के दिखता है। तो यही था इसका process और मैं I hope आपको समझा पाया।
तो दोस्तों आज का video इतना ही है। I hope आपको ये video बहुत अच्छा लगा, आपको बहुत कुछ सीखने को मिला, जानकारी मिला jeans pant के ऊपर spry Kaisa होता है वो तो मैं पूरा डिटेल्स में इस video के माध्यम से आपका साथ शेयर कर चुका हूँ। तो सबसे लास्ट सभी फ्रेंड से मेरा एक ही रिक्वेस्ट है, पानी बचाए और अपना आजू बाजू साफ सुथरा रखे। जय हिंद, जय भारत। अपना ख्याल रखना और अपने को भी बहुत ज्यादा ख्याल रखना। Bye bye, take care.